Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं बनाऊंगी दाल मखनी और घर पे ही रेस्टोरेंट जैसी बनानी है, लेकिन रेस्टोरेंट टाइप पूरा नहीं बनाएंगे हम, बहुत ज़्यादा घी तेल वगैरह वाला नहीं बनाने वाले, सिंपल। मैंने उड़द दाल ली थी रात को साबुत वाली, उसको भिगा दिया था एक कटोरी, और साथ में एक मुट्ठी राजमा लेके भिगा दिए थे, एक साथ ही दोनों भिगाए थे। उसके बाद सुबह में मैं उठी, मैंने धोया उनको अच्छे से दो तीन पानी और, और यहाँ पे पानी डाल के छः से सात सीटी लगा ली है नमक डाल के, और ये पूरा गल चुके हैं। तो इसको मैं मथानी से मथ लूँगी अच्छे से। और मथना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि ये दाल जो है ना खड़ी खड़ी बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है, एकदम से ना मतलब घुटी हुई दाल अच्छी लगती है। तो ये पाँच से सात मिनट आपको लगेगा, हाथ से करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा मथानी से। तो यहाँ पे कर लेंगे और बनाएंगे बहुत ही सिंपल तरीके से, और बहुत ही मतलब बोलते हैं ना कुछ ज़्यादा मसाले या फिर टमाटर प्याज बहुत भर भर के आपको डालने की ज़रूरत नहीं है। एक मिर्च ली है मैंने यहाँ पे हरी, और दो टमाटर लिए हैं छोटे छोटे, और थोड़ा सा लहसुन लिया है दो तीन। आप चाहे तो लहसुन छोड़ सकते हैं, बिना लहसुन के भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगी, एक साथ ही ना तीनों चीज़ की प्यूरी बना लूँगी। टमाटर काट लूँगी बड़ा बड़ा, और साथ ही में मैं हरी मिर्च डाल दूँगी और डाल दूँगी लहसुन, और इसका हम ना फाइन पेस्ट बना लेंगे। फाइन नहीं भी बनेगा, दरदरा पेस्ट भी बनेगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। और कढ़ाई रखेंगे, उसमें एक चम्मच ऑयल डालेंगे, ऑयल या फिर रिफाइंड ऑयल। उसमें बटर डालना आपको ज़रूरी है थोड़ा सा, आप चाहे तो क्वांटिटी बटर की कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से जितना आप खाते हैं। और उसी में डायरेक्टली गर्म होते ही मैं यहाँ पे डाल दूँगी जो प्यूरी हमने बना के रखी थी उसे। और ये बच गया था थोड़ा सा तो पानी भी ऐड कर दिया यहाँ पे। और मसाले भी ज़्यादा नहीं डलेंगे इसमें, मैं डाल रही हूँ यहाँ पे हल्दी और धनिया पाउडर और नमक। नमक हमने पहले दाल में डाला था तो थोड़ा कम डाला है मैंने यहाँ पे। और मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे मसाला है दाल तड़का मसाला। मैं यहाँ सनराइज़ का यूज़ कर रही हूँ और आप चाहे तो किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने ढक्कन लगा के पाँच मिनट तक इसको पकाया अच्छे से कम गैस पे, और फिर देखा तो ये पूरा तेल मतलब घी पूरा छोड़ दिया है इसने अच्छे से, आप देख सकते हो पक गया है। उसके बाद मैंने उबली हुई दाल को जो मैंने मथा था उसको ऐड करेंगे, उसी में एक से डेढ़ गिलास पानी उबला हुआ डालेंगे। अब यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो करनी है वो ये है कि आपको ना तेज़ गैस करके पाँच मिनट तक इसको ऐसे चलाते रहना है, खड़े रहना है आपको गैस के पास, और हाथ आपका रुकना नहीं चाहिए, क्योंकि ये जब उबाला आएगा और पकेगा ना ये थोड़ा सा झाग टाइप का छोड़ता है, तो आपको उसको बस हिलाते रहना, अच्छे से पका लेना है तेज़ गैस पे। इसके बाद आप गैस को कम करके भी छोड़ सकते हैं, बीच बीच में चला सकते हैं एक दो मिनट के गैप में। तो कम गैस पे आपको इसको दस से पंद्रह मिनट तक पकाना है, क्योंकि आपको कम से कम पंद्रह मिनट पकाना पड़ेगा तभी टेस्ट आएगा। और रेडी हो चुकी है हमारी दाल मखनी। चावल के साथ मैंने सर्व किया, सबसे पहले मेरी बेटी को दिया, अब लगाई है मैंने अपनी प्लेट, और साथ में मैं लूँगी यहाँ पे सैलेड में खीरा और एंजॉय करूँगी अपना लंच। ये बहुत ही सिंपल और हेल्दी, मतलब बहुत टेस्टी, आप एक बार ट्राई करना, बहुत अच्छी लगेगी आपको। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.